तो एपिसोड फोर के स्टार्टिंग में एक लड़की को दिखाते हैं जो कह रही होती है कि मेरा परिवार हमेशा से गरीब था, हम खाना भी अच्छे से नहीं खा पाते थे, हमारे पास खाने की कमी थी, इसलिए कोई और चारा नहीं था, इसलिए उन्होंने मुझे छोड़ दिया। वहाँ पे ठंडी बढ़ रही थी और वह भूखी थी। वो अपने घर वापस जाना चाहती थी, लेकिन उसे पता था कि उसके घर वाले उसे फिर से छोड़ देंगे। तभी वहाँ पे बहुत सारे भेड़िए आ जाते हैं और उस लड़की पे हमला कर देते हैं। फिर सीन चेंज होता है और मार्केट को दिखाते हैं, जहाँ पे सियान, लग और एसरी घूम रहे होते हैं। सियान कहता है कि इस साल भी किंगडम में अच्छा हार्वेस्ट हुआ है। तभी एक कुकी वेंडर उनसे कुकी खरीदने के लिए कहता है। एसरी लग के नाम पे खुद के लिए भी कुकीज़ खरीद रही होती है। लग कहता है कि मैं दस साल का हो गया हूँ, इसलिए मुझे बच्चे जैसा ट्रीट मत कीजिए। एसरी कहती है कि लेकिन तुम मेरे बेटे हो, इसलिए मैं तुम्हें एक बच्चे की तरह ट्रीट कर सकती हूँ। अगर तुम बूढ़े भी हो जाओगे तब भी मैं तुम्हें एक बच्चे की तरह ही ट्रीट करूँगी। लव उसे ऐसा करने से मना करता है तो इसरी कहती है कि लगता है अब तुम मेरी बात नहीं मानोगे और रोने लग जाती है। तब लग कुकी खाने के लिए तैयार हो जाता है। सियान कहता है कि लगता है कि तुम्हारा क्रीम स्ट्रू लोगों को बहुत ही पसंद आ रहा है और फार्मर्स भी बहुत अच्छा कर रहे हैं। मीट का प्राइस अब स्टेबल है। फिर लग वहाँ के फूड कल्चर के बारे में बताता है। सियान कहता है कि मैं आने वाले फूड फेस्टिवल का इंतज़ार कर रहा हूँ। लग अपने मैजिकल आईज से चेक कर रहा होता है कि वहाँ पे कोई मैजिक यूज़र है कि नहीं। तभी उसकी मदर आ जाती है और बताती है कि शॉपकीपर ने ये कुकी उसे गिफ्ट में दे दिया है क्योंकि वो उसकी फ़ैन है, और वो मजाक में कहती है कि मेरा बेटा एक प्लेबॉय है। शाम हो जाता है और वो एक टावर पे बैठ के चेक कर रहा होता है कि यहाँ पे कोई मैजिक यूज़र है कि नहीं, लेकिन उसे कोई भी मैजिक यूज़र नहीं मिलता है। वो बोलता है कि मैं दस साल का हो गया हूँ और मुझे ब्रेव को आठ साल बाद मारना है और उसके लिए मुझे एक असिस्टेंट की ज़रूरत है जो मैजिक यूज़ करने में अच्छी हो। लेकिन जिनके पास उतना पावर होता है वो ज़्यादातर नोबल्स ही होते हैं। नॉर्मल इंसान जिनके पास मैजिकल पावर्स हो मिलना बहुत ही रेयर है। लगता है मुझे पेशेंटली सर्च ही करना पड़ेगा। फिर सुबह लग हंटिंग के लिए जा रहा होता है तो उसकी मम्मी पूछती है कि इतने ठंडी में जाना ज़रूरी है क्या? तो लग बोलता है कि अगर मैं हंट के लिए नहीं गया तो खाने के लिए ज़्यादा आइटम नहीं होंगे। वो जंगल में घूम रहा होता है, तभी उसे कुछ वुल्फ्स का सेंस होता है जो अपने प्रे पे अटैक करने वाले होते हैं। लग बोलता है कि मैं उनसे उनका प्रे छीन लूँगा और वो वहाँ पे पहुँच जाता है और देखता है कि बहुत सारे वुल्फ्स एक लड़की को मारने वाले होते हैं। लग वहाँ पे आ जाता है और अपने दिमाग और मैजिक का यूज़ करके पांचों वुल्फ्स को मार देता है। वो उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और इतने घने फॉरेस्ट में क्या कर रही है।
वो बोलती है कि मैंने कुछ गलत नहीं किया है, इसलिए मुझे कुछ मत करना। लक कहता है कि तुमने मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है। तो वो बताती है कि उसकी फैमिली गरीब है और उसे एक ट्रैवलर ने बताया था कि अगर वो माउंटेन पार कर जाएगी तो उसे वो एक सेफ जगह पे होगी। लक फिर उसके लिए खाना बनाता है और उसे खाने के लिए देता है। वह उसे कहता है कि अगर वो धीरे धीरे खाना खाएगी तो वह उसे और खाना देगा, वरना नहीं। तब लक उसे बताता है कि अगर तुम जल्दी खाना खाती तो तुम वॉमिट कर सकती थी। मैंने तुम्हारे लिए एक गरम ब्रेड प्रोडजी बनाया है जो तुम अच्छे से डाइजेस्ट कर पाओगी। लग मन में सोच रहा होता है कि दूसरे टेरिटरी का लॉर्ड बहुत ही ग्रीडी है, उसकी जनता बहुत ही परेशान है क्योंकि उसने टैक्स बढ़ा दिए हैं। लग उसे बताता है कि वो उस नोबल का बेटा है जो किंगडम को कंट्रोल करता है। तब वो लड़की कहती है कि गॉड सच में होते हैं। तब लग बोलता है कि गॉड, तो वो बताती है कि गॉड ने उसे सपने में आके कहा था कि तुम आज एक अच्छे इंसान से मिलोगी। लग उससे पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगी, तुम्हें खाना खाने की प्रॉब्लम नहीं होगी, तुम्हें ठंडी में भी नहीं रहना पड़ेगा, और बोलता है कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। तो वो लड़की चलने के लिए मान जाती है और कहती है कि ये पहली बार है कि किसी को मेरी ज़रूरत पड़ी है। तो लग उसे पूछता है कि क्या वो एक अच्छा इंसान है, तो वो लड़की कहती है कि हाँ। तो वो उसे बताता है कि उसने लोगों को मारा है और मारते रहेगा क्योंकि ये उसकी ड्यूटी है। और उसे फिर से पूछता है कि क्या मैं एक अच्छा इंसान हूँ, तो वो सोच के बोलती है कि तुम मेरे लिए तो एक अच्छे इंसान हो। लक बोलता है कि मेरे पास एक कंडीशन है कि अगर तुम मुझे मेरे जॉब में मदद करोगी तो तुम मेरे साथ चल सकती हो, वरना ये सब बातें भूल जाना। वो कहती है कि मैं कुछ भी करूँगी क्योंकि तुमने कहा था कि तुम्हें मेरी ज़रूरत है, मैं तुम्हारा साथ दूँगी। फिर लग उसे अपना नाम बताता है। फिर वो लड़की अपना नाम टॉल्ट बताती है। लग मन में सोच रहा होता है कि मुझे आखिरकार कोई मिला जिसके पास मैजिक पावर है। मैंने वुल्फ्स को मारा और उसे ये सोचने पे मजबूर किया कि मैंने ही उसकी जान बचाई है और उसे खाना भी दिया है। अगर वो मेरा बात मानेगी तो उसे प्रॉफिट होगा। फिर मैंने उसे अपना सीक्रेट बताया जिससे वो मुझ पे भरोसा कर सके, और लास्ट में मैंने उसे खुद चूज़ करने के लिए कहा जिससे वो मुझे बिट्रे नहीं करेगी क्योंकि ये फ़ैसला उसने खुद लिया है। और लग उसका ब्रेन वॉश कर देता है। फिर हमें चालीस साल पहले का सीन दिखाते हैं जहाँ पे एक आदमी असैसिन की तरह रीइंकार्नेट हुआ होता है।
गॉडेस उसे बताती है कि मैंने तुम्हारा स्पिरिट को समन किया है। गॉडेस कहती है कि तुम वर्ल्ड के बेस्ट स्पेशल फोर्स कमांडर थे, फिर भी तुम एक बैटल में मारे गए। तो वो गॉडेस से पूछता है कि इस सब का क्या मतलब है। तो गॉडेस उसे बताती है कि मैं पॉसिबिलिटीज़ ट्राई कर रही हूँ एक एक्सपेरिमेंट के लिए। गॉडेस उसे बताती है कि मैं तुम्हें स्वॉर्ड और मैजिक के दुनिया में रीइंकारनेट करूँगी और तुम्हें वहाँ पे ब्रेव को मारना है। तो वो गॉडेस से पूछता है कि क्या मैं वहाँ पे घूम सकता हूँ या एक सुंदर लड़की बन सकता हूँ जिसका डिफेंस बहुत अच्छा हो। गॉडेस बोलती है कि ये मुमकिन नहीं है, लेकिन अगर तुम अपना ड्यूटी कंप्लीट करते हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। तो वो एक्सेप्ट कर लेता है मिशन। सीन चेंज होता है और गॉडेस नंबर 283 का प्रोग्रेस देखती है जो 40 साल पहले रीइंकारनेट हुआ था। तो वो देखती है कि वो बेड पे लेटा हुआ था और कह रहा था कि मुझे लगा कि अगर मैं ब्रेव से लड़ूंगा तो हार जाऊंगा, इसलिए मैंने लड़, ना लड़ने का फैसला लिया। वैसे भी इसे गॉडेस को प्रॉब्लम होगा, मुझे नहीं। गॉडेस बोलती है कि वो रीइंकारनेट होके स्ट्रॉन्गेस्ट से बिल्कुल एक कायर और डरपोक बन गया। फिर लग को दिखाते हैं जो 12 साल का हो गया होता है और सो रहा होता है। टॉल्ट उसे जगा रही होती है। वो बोलती है कि अगर तुम नहीं उठे तो मैं तुम्हारे साथ प्रैंक करूँगी। लग उठ जाता है। टॉल्ट उसे कपड़े पहनाने में मदद करती है। लग उसे बताता है कि उसने सपना देखा। तो टॉल्ट पूछती है कि कैसा सपना, तो वो बताता है कि जब वो टॉल्ट से 2 साल पहले मिला था तब का सपना। तब टॉल्ट बोलती है कि उस समय तो मैं बहुत ही बदसूरत थी। तब लग कहता है कि उसे भी नहीं पता था कि वो इतनी ब्यूटीफुल बन जाएगी। टॉल्ट ये सुन के शर्मा जाती है और कहती है ब्रेकफास्ट रेडी है। फिर सब ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। लग टॉल्ट से कहता है कि तुम्हें सर्वेंट की ड्यूटी करने की ज़रूरत नहीं है। तो टॉल्ट कहती है कि मैं अपना बेस्ट दे रही हूँ ताकि मैं आपके काम आ सकूँ। तो एसरी कहती है कि टॉल्ट कुकिंग में भी बहुत इम्प्रूव हो रही है। सियान कहता है कि लग ने टॉल्ट को चूज़ किया है क्योंकि उसे लगता है कि टॉल्ट उसे उसके मेन काम में मदद कर सकती है। टॉल्ट कहती है कि अगर उस दिन लग ने मुझे नहीं बचाया होता तो मैं अभी ज़िंदा नहीं होती, इसलिए मैंने अपना दिल, सोल और बॉडी सब लग के नाम कर दिया है। एसरी टॉल्ट से कहती है कि अब से तुम लग का ध्यान रखना। तो लग टॉल्ट को खाना खाने के बाद ट्रेनिंग रूम में आने के लिए कहता है। टॉल्ट ट्रेनिंग रूम में आ जाती है। लग उसे कपड़े उतारने के लिए कहता है। फिर वो उसका चेकअप करता है।
लग बोल रहा होता है कि मैंने टॉल्ट को एक स्पेशल मेड बनाया है जो मुझे असिस्ट करेगी असैसिनेशंस में। टॉल्ट को ट्रेन करने से पहले फादर ने मुझे दो कंडीशन दिए थे। पहला कि मैं टॉल्ट को ट्रेनिंग दूंगा और दूसरा कि अगर टॉल्ट मुझे बिट्रे करेगी तो मुझे उसे मारना होगा। टॉल्ट ने दो साल में एक असैसिन वाली बॉडी बना ली है और उसने एजुकेशन भी ले ली है। मैं पिछले जन्म में एक इंस्ट्रक्टर था, लेकिन मुझे भी नहीं पता था कि मैं एक इतना अच्छा असैसिन को ट्रेन कर सकता हूँ। टॉल्ट लग से पूछती है कि क्या मुझ में कोई प्रॉब्लम है, तो लग बोलता है कि फिज़िकली तो नहीं, लेकिन तुम्हारे सेंस में प्रॉब्लम है। तभी टॉल्ट लग पे पीछे से हमला कर देती है, लेकिन लग आसानी से बच जाता है। टॉल्ट कहती है कि मुझे माफ़ कर दो क्योंकि मैं तुम्हारे एक्सपेक्टेशंस पूरा नहीं कर पाई। लग उसे और ट्रेनिंग करने के लिए बोलता है। सुबह हो जाती है और लग टॉल्ट को देख के बोलता है कि इसके पास कोई भी टैलेंट नहीं है, पर ये एक हार्ड वर्किंग और ऑनेस्ट है, इसलिए ये इम्प्रूव कर रही है। टॉल्ट मार्शल आर्ट्स में ज़्यादा इम्प्रूव नहीं कर पा रही है, वो बस स्पीयर्स यूज़ करने में अच्छी है, लेकिन वेपन जो छुपा ना सके वो असैसिन के लिए अच्छे नहीं है। रात हो जाती है और टॉल्ट नाइफ से ट्रेनिंग कर रही होती है कि तभी वहाँ पर लग आ जाता है। लग बोलता है कि अब हमें सोचने का तरीका बदलना होगा। वो मैजिक से एक ऐसा स्पीयर बनाता है जो फोल्ड हो जाता है। टॉल्ट उसे ट्रेनिंग करती है और लग ये देख के बहुत खुश हो जाता है। सुबह हो जाती है और लग सोया हुआ होता है। टॉल्ट कहती है कि सुबह हो गई है, अब उठ जाओ। जब लग अपना आँख खोलता है तो वो देखता है कि टॉल्ट उसके बगल में सोई हुई होती है। टॉल्ट कहती है कि तुमने ही कहा था अगर मैं अकेला फील करूं तो मैं आपके रूम में आ सकती हूँ। टॉल्ट कहती है कि अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं लग के किसी काम आई, और वो बहुत खुश होती है। लग मन में कहता है कि अब सब मेरे प्लानिंग के हिसाब से हो रहा है। एपिसोड के एंडिंग में डाया को दिखाते हैं जो लग के बिना बहुत ही अकेला फील कर रही होती है और उम्मीद कर रही होती है कि वह लग से बहुत जल्दी मिले। और एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है। Thanks guys for watching.